दोस्तो नमस्कार एक वाफिट से आप सभी का क्रिप्टो करंसी की दुनिया में स्वागत है और आज का वीडियो फ्रेंट्स बहुत ही जादा इंपोर्टेंट रहने वाला है खासकर जो लोग क्रिप्टो करंसी अब बिटकोईन में काम करते हैं तो चलिए फ्रेंट्स स्टार्ड करते हैं क्या आपने सच में हमारा पिछला वीडियो देखा था अगर सच में उस वीडियो को देखा होगा और अपने ट्रेडिंग एकाउंट में इंप्लिमेंट किया होगा तो मैं 99% guarantee देता हुँ इस चीज़ की आज आपका portfolio जरूर कहीं न कहीं positive में होगा अब हमें Bitcoin को क्या करना चाहिए, Ethereum को क्या करना चाहिए, Ripple को क्या करना चाहिए, BNB को क्या करना चाहिए और जितने भी alt coins हैं उनको क्या करना चाहिए तो अगर आप भी यहाँ पे altcoin crypto market में involved है trading करते हैं तो इस वीडियो को आप लोग end तक जरूर देखिएगा मैं 99% guarantee देता हूँ कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे bitcoin की जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि bitcoin 46,000 डॉलर से 50,000 डॉलर हमें आसानी से देखने को मिल सकता है लेकिन bitcoin 49.something डॉलर गया और अभी correction लिया अल्रेडी सब कुछ बताया हूँ कि bitcoin आप खुछ सोचिए कि 3,000 डॉलर पे मैंने बहुत सारे वीडियो बनाया थी कि long term के लिए बहुत अच्छा है bitcoin आप थोड़ा थोड़ा पैसा investment करते जाई ये long term के लिए आपको बहुत अच्छा return मिलने वाला है तो bitcoin आप खुछ सोचिए जब 3,000 से लगबक 50,000 डॉलर टच करने वाला है तो क्या छोटा मोटा correction आपको नहीं देखने को मिलेगा क्या 100-200-500 डॉलर का correction देखने को नहीं मिलेगा जरूर मिलेगा region अब आप मेंसे ये बहुत सारे लोग सोच रहे होगे कि bitcoin 3,000 डॉलर से 50,000 डॉलर तो चला गया तो इसका मतलब यहाँ पे बहुत बड़ा correction आने वाला है बिल्कुल नहीं ये बिल्कुल भी मत सोचना कि bitcoin अभी 5,000 डॉलर आने वाला है region सबसे बड़ा region मैं आपको बताता हूँ आप सब लोगों को याद होगा 2016, 2015, 2017 वहाँ पे क्या होता था bitcoin के बारे में लोग नहीं जानते थे, awareness इसकी नहीं थी, बहुत बड़ी-बड़ी companies इसे involved नहीं थी लेकिन आज की date में माहौल कुछ और ही हो चुका है, बहुत बड़ा scene हो चुका है दुनिया का सबसे अमीर आदमी, Elon Musk investment कर दिया, MicroStrategy, पूरी दुनिया में जितने भी बड़े-बड़े इंसान है, जो बड़ी-बड़ी company है, सब लोग bitcoin के अंदर आ रही है आज 2020-2021 में बहुत बड़ा change हो चुका है, bitcoin crypto market बहुत ही बड़ी industry होने वाली है अभी जिसने भी नहीं समझा bitcoin cryptocurrency को, आप 2025 में देखिएगा, 2030 में देखिएगा, बहुत ज़्यादा पस्ताने वाला है क्योंकि आप खुश सुचिए, 2015 में जो bitcoin 500-600 dollar का मिलता था हमारे सामने की बात है, खाली 500-600 dollar का होता था bitcoin, तब लोग believe नहीं करते थे और आज वो लोग पस्ता रहे हैं कि bitcoin में अगर हमने थोड़ा सा भी risk लिया होता, 100-200-500 रुपे भी investment किया होता, 5000 भी investment किया होता, तो आज हमारा पैसा कहा होता तो इसलिए अभी भी time है, लेकिन investment उतना ही करना है, जितना आप risk ले सकते हैं, ये चीज मैं हमेशा अपने audio, video, message में हर जगे बोलता हूँ, कि risk है, तो risk है, जितना ज़्यादा आप risk ले सकते हैं, उतना ही ज़्यादा आपको profit में मिल सकता है, लेकिन अपने capital amount को, अपने portfolio को divide करके रखिएगा, सारा का सारा पैसा bitcoin में आपको investment करने की जरूरत नहीं है, तो bitcoin अभी बहुत ज़्यादा नीचे नहीं वाला है, 1500 dollar correction आएगा, कोई problem नहीं है, long term के लिए, mid term के लिए आपको आसानी से 60,000, 70,000 और 1,000,000 dollar भी दिख सकता है, क्यों ये चीजे होने वाली ह इसका मैं research कर रहा हूँ, analysis कर रहा हूँ, और इसके उपर एक separate video बनाने वाला हूँ, कि आखिर bitcoin की कितनी छमता है, कितना price इसका सबसे उपर जा सकता है, कौन सा ऐसा price रहने वाला है, जहांपर bitcoin टच कर सकता है, possibilities क्या है bitcoin के highest price की, इसके उपर मैं अलग से video बनाऊगा, अगर आप लोग भी bitcoin का highest price के बारे में जानना चाते है, तो एक comment करके हमें बताईएगा, अब हमें आपर बात करने वाले हैं, ethereum coin के उपर, आखिर कौन नहीं जानता, ethereum coin 85 dollar, 90 dollar पे सोता था, और market में फड़ फैलता था कि ethereum coin scam होने जा रहा है, zero होने जा रहा है, चाहे वो 2017 की बा हुआ है channel पर, लेकिन अभी क्या करना चाहिए, हमेशा बताता हूँ, ethereum बहुत top class का project है, जिस तरीके से आप bitcoin पे भरोशा कर सकते हैं, उसी तरीके साप ethereum में भरोशा कर सकते हैं, अभी new year में आप सब लोगों को याद होगा, हमने ethereum coin में 600-700 dollar पे entry करवाई थी, और आज की rate में 1800 dollar चला है, मतलब 3X तो आलेडी हो ही चुका है, सिरफ दो महिने भी अभी complete नहीं हुए, लेकिन short term में भी हमने बहुत अच्छा benefit कमाया है, अपनी पूरी family members ने कमाया है, क्योंकि पहली बार हमने 4-5 साल के age में यहाँ पे हमने जो industry में काम किया, पहली बार हमने live में 4 पार trade किया Ethereum coin में, इसकी वज़ा से क्या है, Ethereum fluctuate भी बहुत अच्छा खासा होता है, और fluctuations में हम बहुत अच्छा entry और exit करके पैसे बना सकते हैं, तो अभी current scenario क्या है, आलरेडी मैंने Ethereum का video बनाया है, कि Ethereum coin can't touch $10,000 in future, अगर आपने इसके उपर वीडियो नहीं देखा है, चैन Ethereum अभी आप hold कीजिए, mid term में आपको आसानी से $2,000, $5,000 बहुत आसानी से देखने वाला है, लेकिन जो short term trader है और intraday trader है, और जो लोग यहाँ पर leverage trading करते हैं, खासकर Bitcoin और Ethereum में, वो बहुत ही alert रहिएगा, क्योंकि यहाँ पर कभी भी 100-200-500 dollar का dump और pump आपको Bitcoin में दिख सकत है, इसकी वज़ा से आप लोग leverage trade से तो बिल्कुल भी दूर रहिएगा, और अगर आप बहुत risk taker हैं, तो 2x, 3x, 5x leverage ले सकते हैं, और limited investment करने के बाद में आप इसमें entry कर सकते हैं, short term में आप entry exit करके पैसे बनाते रहिए, mid term और long term holders जितने भी हैं, चाहे वो Bitcoin हो या Ethereum हो, स आने वाले 1-2 महिने के अंदर में, हो सकता है, इसको और कम समय लगे, लेकिन Ethereum धाई हजार डॉलर, 3,000 डॉलर आपको आसानी से दिख सकता है, तो अगर आप mid term holder हैं, तो आप लोग इसको hold करिएगा, अब हम यहाँ पर बात करेंगे, Ethereum जो coin है, वो mid term और long term के लिए बहुत जबरदस project है, हमेशा इसके बारे में बताता रहता हूँ, अब यहाँ पर आप मेंसे बहुत सारे लोगों के question आ रहे हैं, कि आखिर ripple coin को क्या हो गया है, ripple coin को क्या करना चाहिए, तो जो लोग हमारे साथ बहुत दिनों से काम करते हैं, ripple coin एक ऐसा coin है, जहां पर आप बहुत अच्छी trade कर सकते है, बहुत जबरदस इसमें fluctuation होती है, बहुत ज़्यादा pump होता है, बहुत ज़्यादा dump होता है, अगर आपने सही entry लिया और exit किया, तो आपको बहुत जबरदस profit होगा, क्योंकि आप सब लोगों को याद होगा, 2020 में हमने 10 से 12 trade करवाई है, ripple coin में, proof जनुवरी की बात करें, तो आप लोगों को बहुत अच्छे से याद होगा, हमने 2 जनुवरी को free signal दिया था, वहाँ पे 60% का profit भी हुआ था, उसके बाद अगेन बता दिया कि ripple coin dump होने वाला है, सब लोग बाहर हो जाईए, और ripple coin dump हुआ, और अगेन यहाँ पे हमने 25 और 22 cent के पास entry करवाई, और यहाँ पे मैंने बता दिया, वीडियो भी बनाया था, ripple के उपर आप सब लोगों को याद होगा, 20 minute, 30 minute की पूरी वीडियो में बनाया था, कि अच्छा खासा profit मिलने वाला है, तो ethereum यहाँ पे ripple भी क्या किया, यहाँ पे 300% का profit लगबग दिया था, 3x हुआ था, क्योंकि 22-30 cent से लगबग 78 cent तक गया था point में, तो आप खुश सुचिए, वहाँ पर भी मैंने बताया कि profit book कर लीजियो और बाहर हो जाईए, लेकिन यह pump Wells के द्वारा किया गया था, बहुत बड़े-बड़े groups थे, इसकी वज़ा से ripple coin pump हो गया था, unexpected, और उसके पाद में जो दो trade हुई है अभी जनुरी मन्त, फरोरी मन्त में, तो ripple की दो trade complete हो चुकी है, अब आप मेंसे बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि आखिर अब ripple का क्या करना चाहिए, तो short term और intraday trade के लिए मैं अभी wait कर रहा हूँ, कि कब entry लेनी है, और mid term और long term के लिए मैंने अल्रेडी यहाँ पे price बता दिये हैं, बहुत आसानी से आपको एक डॉलर, दो डॉलर दिख सकता है, और again मैं आपको ripple के बारे में वीडियो बना दूँगा, अगर आप लोग चाहते है recent वीडियो ripple coin के उपर, तो comment करके हमें जरूर बताईएगा, और ripple coin mid term के लिए बहुत अजबरदस profit देने वाला है, अल्रेडी हमने टेलिग्राम में बताया हुआ है, तो अगर आपने अभी तक हमारा टेलिग्राम चैनल नहीं जोईन किया है, तो आप बहुत बड़ी opportunity मिस कर रहे हो, टेलिग्राम चैनल का link description में है, official.crypto guru के नाम से, उसको जरूर जोईन कीज वहाँ पे हर एक coin का मैं update देता हूँ, बहुत सारे free signal देता हूँ, बहुत सारे premium signals देते हैं, बहुत अच्छे-च्छे coins के update भी देते हैं, तो इसलिए अगर आप trading करते हैं, learning करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, बहुत सारी चीजों के उपर हम update किया करते हैं अपने टेलि देट, वहाँ पे हमने 5 डॉलर की entry करवाई थी, first time BNB project में, उसके बाद में, अभी मई और अप्रेल के महीने में लगबग 7-8 महीने पहले, almost last chance to buy Binance coin now, 15 डॉलर का था, वहाँ पे buy करवाया, mid term और long term के लिए जबरदस्ट प्रोजेक्ट था, पूरी analysis और research करके भी वीडि Binance के बारे में, तो जरूर देख लीजिएगा, आज आप देख सकते हो, 130 डॉलर के पार जा चुका है लगबग, आप सोचिए कि 5 डॉलर के entry, 15 डॉलर के entry, अगर आपने कहीं भी इस price में लिया है, long term और mid term के लिए, तो आज आप देख सकते हो, कितना जबरदस्ट return मिल ला है, और अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ पे Binance Coin को क्या करना चाहिए, short term trader, intraday trader, बिल्कुल इन सभी coin से अभी दूर रहिएगा, क्यों, क्योंकि आ लेडी ये coin बहुत उपर जा चुके हैं, अगर आप mid term trader है और long term trader है, या फिर investor है, तो आप इन coins को buy करके, आख पंद करके hold कर लीजिए, 4-6 महिने, 8 महिने के लिए, आपको profit होने ही वाला है, अब हम यहाँ पर बात करेंगे, कि alt coins, आप में से बहुत सारे लोगों के comments आ रहे हैं, पूछ रहे हैं, कि आखिर अब alt coin का क्या करना चाहिए, आलरेडी मैंने परसो वीडियो बनाया था, कि alt coin से exit हो जाईए, कम से कम 80-90% हो सके, तो 100% alt coin से बाहर हो जाईए, market dump करने वाली है, किसी ने नहीं बताया था, पूरे market में मेरा 100% open challenge है, आप check out कर लीजिएगा, दुलिया का कोई channel होगा, कोई भी telegram होगा, किसी ने नहीं बाहर करवाया था, परसो सुबा की बात है, मैंने telegram channel पर बाहर करवाया था, इसलिए मैं कहता हूँ, follow करिये तो अच्छे से follow करिये, ना follow करिये तो मत करिये, क्योंकि follow करेंगे तो हो सकता है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिले, समझने को मिले, मैं बहुत सारी audios भी बनाता हूँ, video तो मैं telegram यहाँ पर बनाता हूँ, video अ पूरी life आपको सीखना ही है, trading ही करना है, पैसे ही कमाना है, तो इसलिए altcoins में अभी क्या करना है, जो लोग तो बाहर हो गए, doesn't matter, वो आज benefit में है, लेकिन कुछ अपनी family जो है, यहाँ पर हो सकता है, कि बाहर ना हो पाए हूँ, altcoins को hold कर लिए हूँ, तो यहाँ पर अभी percent का dump होंगे, और कुछ coin 25 से 30% का dump होंगे, क्यों? जो coin 25 से 30% dump होगा, वही coin होगा, जो 2x, 3x already हो गया है, जैसे data का signal दिया था, आप लोगों को याद होगा, 3x हुआ था, और 3x जब गया price, आप खुद सोचिए, कि 5 रुपे से माल लीजे, 15 रुपे price गया, तो आराम से वो calculation करते रहे, profit loss चेक करते रहे, कौन सा coin है, कौन सा project है, कितना price है, कितना उपर जाता है, कितना करेक्शन ले सकता है, क्योंकि हमेशा मैं बताता हूँ कि, यह पास ही talent नहीं है, मेरे पास ही talent नहीं है, दुनिया में सब लोगों के पास talent है, लोग पैसे बनाने आएं है इस market म that means कि यहाँ पे लोग profit अपना book करेंगे क्योंकि आपके पास मैंने बता दिया सिरफ आप ही talented और minded नहीं है दुनिया में बहुत सारे player हैं सब लोग profit book करते हैं इसकी वज़ा से आपको alert रहना है intraday और short term traders के लिए मैं बार बार यहाँ पे आपको सिखाने की कोशिस कर रहा हूँ आप mid term trader है no doubt आप आख बंद करके अपने account को log it कर दीजिए log out कर दीजिए और उसके बाद में आप उसको देखिए भी नहीं एक दो महिने के लिए भूल जाए लेकिन जो short term trader है intraday trader है उनको active रहना ही पड़ेगा 24 गंटे में कम से कम एक दो बार market को आपको watch out करना ही पड़ेगा तो अभी यहाँ पे क्या करना चाहिए alt coins को अगर आपने already यहाँ पे buy किया हुआ है तो आपको इस समय डरने की घबराने की जरूरत नहीं है अपने alt coins को hold रखिए अगर यहाँ पर आप entry लेना चाहते है तो parts में entry ले लीजिएगा आपको आने वाले time में बहुत जबरदस्त benefit होने वाला है और क्या यहाँ पे हमारे को exit करना जाना चाहिए क्योंकि कुछ ऐसे family members होते हैं जो नए होते है crypto industry में वो बेचारे डर जाते है जब market dump होती है फड की वज़ा से तो यहाँ पर मैं आपको simple सा एक रास्ता बताता हूँ अगर आप डर जाते हैं आप exit ही करना चाहते है market से तो आप 2-4 दिन थोड़ा सा patience रख लीजिए 10 दिन 15 दिन patience रख लीजिए फिर से market यही market उपर जाएगी जहाँ पर आप अभी डर रहे हैं यही market उपर जाएगी तब आप लोग बाहर हो जाईएगा अपना loss मत करिए इस समय exit करने का कोई भी मतलब नहीं है अगर इस समय आप market से exit करते हैं that means कि आपके अंदर बिलुकुल भी patience नहीं है इसलिए यहाँ पे आपको patience दिखाने के जरूरत है और hold करने के जरूरत है और आप सब लोगों को पता होगा मैं वीडियो में, आडियो में, मैसेज में हर जगे बताता हो कि जितना जादा price में fluctuations होते हैं उतनी ज़्यादा हमारे को opportunity मिलती है जैसे market dump हो जिस तरीके से अभी market down आई है धीरे-धीरे करके parts में buy करते जाईए hold करते जाईए dip I buy कर लीजिए dip I buy कर लीजिए dip I buy कर लीजिए और hold करते जाईए जैसे ही market recover होगी आपका अच्छा खासा average buying zone होगा और जैसे ही average price से उपर जाती है market profit booking start कर देना है और again market उपर जाएगी अगेन आपको market से exit होकर के बाहर हो जाना है ये होता है trading करने का strategy अगर ये strategy आप use करेंगे तो maximum to maximum आप ये समझ लीजिए कि आपका loss नहीं होने वाला है और चलते चलते एक चीज़ और मैं बता देना चाहता हूँ कि अगर आपका दिल बहुत कमजोर है अगर market पांध दस परसेंट पंदरा परसेंट बीस परसेंट डंप होती है तो अगर आप यहाँ पे डर जाते हैं कि अब हमारे portfolio को क्या होगा हमारा पैसा तो खतम होने जा रहा है डूब जा रहा है तो प्लीज हाँ जोड का request है आपसे crypto industry को tata buy buy कर दीजिए और आप कोई दूसरी market देख लीजिए आप अपना job कर सकते है business कर सकते है कोई और industry चूज कर लीजिए वो आपके लिए बहुत ही best रहने वाला है क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि 5-10 portfolio यहाँ पर dump करता है तो आप डर जाते घबरा जाते यार ऐसा क्यों करते हो हमको एक चीज़ नहीं समझ में आती है market क्या पहली बार जीवन में dump हुई है altcoin की या पहली बार pump हुई है आप ही बताओ 5 साल से मैं काम कर रहा हूँ हमेशा 10-15 दिन में 8 दिन में या 20 दिन में market dump होती pump होती dump होती pump होती dump होती pump होती तो आप एक strategy क्यों नहीं अपनाते कि हमें 5-10% 15% profit लेके बाहर हो जाना है that's it और जो medium term trader है long term trader है वो अपना investment करके भूल जाहिए project को देखते रहिए इस तरीके से अगर आप काम करेंगे न my 99% आपको challenge करता हूँ कि आप हमेशा profit में रहेंगे और सबसे बड़ी बात सबसे बड़ी एक वज़ा है कि आप खुद decide नहीं कर पाते हो कि आप intraday trader हो कि short term trader हो कि mid term trader हो कि long term investor हो सबसे पहले आप खुद decide कीजिए कि हमें intraday trade में करना है intraday trading करना है किसी भी project में investment करना है तो खाली हमें 5% profit लेना है और बाहर हो जाना है वो coin चाहे 500% उपर चला जाए doesn't matter क्योंकि वहाँ पे मज़ा तो आता है पस्ताते तो हैं लोग कि हाँ 5% उपर चला गया लेकिन अगर वो coin dump हो गया तो hard attack आजाएगा आपको इसलिए fix रखिए कि हमें 5% लेना है short term जो लोग 2-4 दिन 10 दिन के लिए trade करते हैं आपको profit मिलता है से 15% 20% profit book करते रहिए बाहर हो जाएए again market dump होगी क्योंकि जैसे आज dump हुई इसी तरीके से फिर dump होगी और फिर pump होगी तो फिर आप घबराएंगे इसकी वज़ा से आप पहले decide कर लिजे कि intraday trader है या फिर short term trader है mid term के लिए कोई tension नहीं आपको याद होगा Ethereum coin का example ले लेता हूँ यहाँ पो समझाने के लिए साढ़े 600-700$ पे buy करवाया था जनुरी महिने में free signal था टेलिग्राम में साढ़े 1300$ तक गया again उसमें correction आया 900$, 900$ again हमने signal दिया फिर से वो 12-1300$ तक गया again वो 1000$ पे आया फिर से मैंने signal दिया फिर 1500$ गया आपको सचे चार ट्रेड कैसे complete करवाई pump और dump यह मैं इसलिए कहता हूँ कि pump और dump में आप क्या कर सकते profit बहुत ज़्यादा बना सकते हैं लेकिन कुछ लोग इसमें उल्टा करते हैं जब doggy coin उपर चला गया market में FOMO फैल गया कि एक डोलर जाने वाला है बहुत सारे लोगों ने investment कर दिया high price पे अब वो लोग सोच रहे अब यह price dump हुआ तो लोग सोच रहे है कि अब यहाँ से exit कर ले और जैसे फिर से market में फट आता है थोड़ा सपम्प होता है फिल लालत में उसमें entry कर लेते है अभी मैंने अल्रेटी बताया कि डोगी कोईन से अपनी पूरी family ने 10 गुना का profit बनाया है 25 सतोसी का signal था 25 सतोसी लगबग गया था 10 गुना profit हो चुका है तब से लेकर के आज तक मैंने कोई trade ही नहीं करवाई है आपको मैंने बाहर करवा दिया इसलिए एक कोईन से चिपक करके नहीं रहना है प्यार नहीं करना है उस project से profit मिल गया दूर हो जाईए market में 10,000 project है लगबग उसमें trade करिए उस coin को select करिए क्या जरूरी एक ही coin में आप पढ़े रो doggy को पकड़ लिया तो doggy coin ही पकड़ते रहेंगे pump होता डंप होता उसमें पता चला portfolio खतम हो चुका है इसलिए मैं बहुता हूँ कि अच्छे coins को select कीजिए positive trade करिए सीखने के कोशिस कीजिए learning की कोशिस करिए और मैं अपनी तरब से 101% देने की कोशिस कर रहा हूँ चाहे वीडियो में हो या फिर audio में हो या फिर telegram में हो हर जगे follow कीजिए सीखने की कोशिस कीजिए limited investment कीजिए मैं 99% challenge करता हूँ कि आप बहुत पैसा कमा सकते हैं वीडियो में अगर 1% भी information मिली है तो like जरूर करिएगा comment करके हमें बताईएगा कि आपका मेरा work कैसा लग रहा है और चैनल नहीं subscribe किया तो कर लीजिए क्योंकि हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए take care अगस्ट आप लग है बना इस्टे